नमस्कार दोस्तों, Master Mantra में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज के चैप्टर में हम लोग पढ़ने वाले हैं मिश्र संक्रियाओं के बारे में। मिश्र संक्रियाएं क्या होती हैं और इनको कैसे सॉल्व करते हैं। अक्सर ये बहुत ही छोटे-छोटे क्वेश्चंस होते हैं जिसमें जोड़ घटाना, गुणा और भाग पर ही बेस्ड होते हैं मेनली, पर इनसे नंबर हम बना सकते हैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में, जैसे टेट के एग्जाम्स हो, सुपर टेट के एग्जाम्स हो, सी टेट या फिर अदर एसएससी के, रेलवे के, पुलिस के, किसी भी एग्जाम्स में ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बैंकिंग में भी पूछे जाते हैं। तो इसको हम लोग सीखेंगे कि इसको कैसे लगाते हैं। ये मुख्यतया जोड़, घटाना, गुणा और भाग पर ही बेस्ड होता है। जैसे हम एक एग्जाम्पल द्वारा समझते हैं कि अगर हमको एक सवाल दे दिया गया है चार धन तीन गुणे दो, इसको हमको सॉल्व करना है। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, अगर इसको हम ऐसे सॉल्व कर देते हैं कि चार धन तीन हो गया सात गुणे दो बराबर चौदह, तो ये सवाल हमारा हो जाता है गलत। इसमें हमको सबसे पहले गुणा करना होता है, जैसे चार धन तीन गुणे दो बराबर चार धन तीन दूनी छः और फिर छः चार दस। ये हमारा सवाल सही है। तो दोस्तों हमको पता कैसे चलेगा कि हमको जोड़ करना है पहले कि गुणा करना है कि भाग करना है कि घटाना करना है। तो एग्जाम्स में यही गलतियां हो जाती हैं और इसी वजह से हमारे नंबर कम आ जाते हैं। तो अगर इसको हम दो मिनट में समझ लें तो ये हमें जीवन भर काम करेगा। तो दोस्तों इसका एक फार्मूला आता है भा गु जो घ, जिसका मतलब है भा मतलब होता है भाग, गु मतलब होता है गुणा, जो मतलब जोड़ और घ से घटाना। भाग जोग अगर हम याद कर लेते हैं तो हमें पता चल जाएगा कि भा भाग के लिए है, गु गुणा के लिए है, जो जोड़ के लिए और घ घटाना के लिए है। या फिर एक और इसका तरीका होता है, तो इसको हम लिख सकते हैं ka ko pahle katiye, दोस्तों एक छोटी सी कविता है, ka ko pahle katiye ता पीछे दो भाग, गुणा करो फिर जोड़ दो, ऋण को दो घटाए। इसको हम लोग याद कर लेंगे और इसको समझते हैं कि का को पहले काटिए। ऐसे क्वेश्चंस में सबसे पहले हम का को काटते हैं, फिर उसके बाद भाग देते हैं, फिर गुणा करते हैं, फिर जोड़ते हैं और फिर घटाते हैं। तो इसका वरीयता क्रम है सबसे पहले भाग दिया, इसमें का का क्वेश्चन हम नहीं समझा समझने वाले हैं। सबसे पहले भाग दिया, फिर गुणा किया, फिर जोड़े और फिर घटाए। तो इसको हम कुछ एग्जाम्पल्स के द्वारा समझेंगे। जैसे पहला एग्जाम्पल समझ लीजिए, पहले हम शुरुआत करते हैं सरल उदाहरणों से। ये एक सरल उदाहरण है और इसके बाद हम कॉम्प्लिकेटेड जो कि टेक्निकल या ट्रिकी क्वेश्चंस होते हैं तो उनको समझेंगे। तो सबसे पहले इस उदाहरण को समझते हैं। इसमें हमको दिया हुआ है चार गुणे तीन धन आठ भागे दो ऋण छः। इसमें गुणा भी है, जोड़ भी है, भाग भी है और घटाना भी है। तो अभी हम लोगों ने पढ़ा कि ऐसे क्वेश्चंस में हम भाग पहले करते हैं। तो भाग हम देखेंगे कि आठ और दो के बीच में भाग है, तो आठ में जब हम दो से भाग देते हैं तो ये हो जाता है चार। बाकी को हम ऐसे ही उतार लेंगे, इधर ऋण छः बच गया, इधर धन तीन गुणे चार। ऐसे ही अब गुणा है, जोड़ है और घटाना है, तो इसमें भाग के बाद हम गुणा करते हैं तो ये हो गया गुणा, तो चार गुणे तीन हो जाएगा बारह धन चार ऋण छः। अब जोड़ है घटाना है, जोड़ और घटाना में पहले हम जोड़ते हैं तो बारह धन चार हो गया सोलह ऋण छः बराबर दस। दस हमारा आंसर आ गया और ये सही है। अब हम बढ़ते हैं दूसरे एग्जाम्पल की तरफ, जिससे ये कॉन्सेप्ट और क्लियर हो जाएगा। जैसे अगला क्वेश्चन है आठ गुणे तीन धन बारह भागे चार ऋण नौ। अब इसको हम कैसे लगाएंगे? इसमें दोस्तों सबसे पहले हम भाग देते हैं, फिर गुणा करते हैं, फिर जोड़ते हैं और फिर घटाते हैं, जैसा कि हम लोगों ने पिछले एग्जाम्पल्स में समझा। तो इसमें हम देखेंगे कि गुणा है, जोड़ है, भाग है और घटाना है। तो सबसे पहले हम भाग करेंगे, बारह में चार से भाग देना है तो चार तिहाई बारह, तीन आ जाएगा। सबको ऐसे ही उतार देंगे एज it is. फिर यहाँ गुणा है आठ तरीके चौबीस धन तीन ऋण नौ, यहाँ जोड़ है और यहाँ घटाना है, पहले जोड़ेंगे सत्ताईस ऋण नौ बराबर अट्ठारह। यह हमारा आंसर आ गया। अगले एग्जाम्पल को समझते हैं। ये एग्जाम्पल थोड़ा सा ट्रिकी है, ट्रिकी या फिर टेक्निकल है, और इसको जब तक ध्यान से नहीं समझेंगे तब तक क्वेश्चंस गलत होते रहेंगे, तो इसको ध्यान से समझें। दोस्तों इसको जब हम लगाएंगे तो देखेंगे पहले भाग है, गुणा है, घटाना है और जोड़ है। सबसे पहले भाग दे दिया छत्तीस भागे छः, छत्तीस में छः से भाग दिया छः आ गया, गुणे सात ऋण तीन धन आठ। अब यहाँ गुणा है, गुणा को कर लिया छः गुणे सात, छः साते बयालीस ऋण तीन धन आठ। दोस्तों हम लोगों ने अब तक पढ़ा कि पहले भाग देंगे, फिर गुणा करेंगे, फिर जोड़ेंगे, फिर घटाएंगे। यहाँ पर हम देखेंगे कि जोड़ते समय यहाँ ऋण का निशान हम जिसमें जोड़ रहे हैं वो ऋणात्मक संख्या है। जब सिर्फ जोड़ और घटाना बचा हो तो उस स्थिति में घटाना वाले को हम एकदम लास्ट में लेकर जाते हैं। बाकी जैसे गुणा था, भाग था तो हम करते एज it is करते आ रहे थे, लेकिन जब सिर्फ घटाना और जोड़ बचा हुआ है तो घटाने को हम लास्ट में ले जाएंगे और जोड़ वाले पोर्शन को पहले लाएंगे। इसको समझते हैं ऐसे अगले पोर्शन में, जैसे बयालीस का बयालीस रह जाएगा, ये धन आठ इधर आ जाएगा, धन आठ और ऋण तीन इधर चला गया। अब बयालीस में आठ जोड़ दिया, जैसे पिछले क्वेश्चंस में किया, बयालीस में आठ जोड़े तो ये हो गया पचास ऋण तीन बराबर सैंतालीस। एक एग्जाम्पल द्वारा और समझेंगे। अब इस एग्जाम्पल में देखेंगे 117 भागे नौ ऋण पाँच गुणे दो है, तो इसमें भाग है, घटाना है और गुणा है। तो सबसे पहले हम भाग दे देंगे, 117 में 9 से भाग देंगे। जैसे 117 में हमने 9 से भाग दिया, नौ एकम नौ, दो ग्यारह, सात नौ त्रि सत्ताईस, यानी कि तेरह बार गया, ऋण पाँच गुणे दो। अब यहाँ देखेंगे हम गुणा है और घटाना है, तो गुणा रहेगा और घटाना रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जब जोड़ और घटाना दोनों रहेगा उस स्थिति में अगर घटाने वाला पोर्शन बीच में है तो उसको हम लास्ट में ले जाते हैं, लेकिन यहाँ हमको ले जाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ हम तेरह ऋण पाँच दूनी दस कर देंगे बराबर तीन हमारा उत्तर आ गया। तो दोस्तों इसमें कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, हम अगले क्वेश्चन में और क्लियर हो जाएंगे कि ऐसी स्थिति में क्या करते हैं। अगला क्वेश्चन कुछ ऐसे है। अब दोस्तों यहाँ हम देखेंगे तीन सौ इक्यासी ऋण पाँच सौ पैंतीस भागे पाँच धन सोलह गुणे चार है। तो यहाँ हम उसी तरह से पहले भाग फिर गुणा, पहले भाग दिया 535 में पाँच से, अब यहाँ आया 107, 107 को हम इसकी जगह पे लिख देंगे पूरा, और जैसे इस ये इसको भाग दिया तो आया 107, हम बाकी उतार देंगे धन सोलह गुणे चार, इधर ऋण है तीन सौ इक्यासी। यहाँ घटाना है, जोड़ है और यहाँ गुणा है, तो गुणा वाला पोर्शन करेंगे धन। अब ये सोलह गुणे चार, सोलह चौके चौंसठ होता है। अब यहाँ घटाना और जोड़ फिर से आ गया, तो हम घटाने वाले पोर्शन को लास्ट में ले जाएंगे और जोड़ वाले पोर्शन को पहले लाएंगे। तीन सौ इक्यासी में चौंसठ जोड़ने पर आ गया चार, चार एक पाँच, ऋण एक सौ सात बराबर हमारा तीन सौ अड़तीस आंसर आ गया। अब बस एक लास्ट एग्जाम्पल के द्वारा हम आखिरी सवाल को लगाते हैं। जैसे ये सवाल है इक्कीस भागे सात गुणे अट्ठारह ऋण दो गुणे तेईस। यहाँ हम देखेंगे पहले भाग है, गुणा है और दो बार गुणा है, तो हम पहले भाग लगा लेंगे। और यहाँ पर चूंकि एक ही संक्रिया दो बार दी हुई है तो कैसे हम इसको करेंगे, यहाँ भी गुणा है और यहाँ भी गुणा है, तो इसको हम समझेंगे। तो पहले 21 में सात से भाग देना है, ये दे लेंगे तीन गुणे अट्ठारह ऋण दो गुणे तेईस। अब हम देखेंगे कि दोनों जगह गुणा है तो हम एक ही लाइन में दोनों गुणा को कर सकते हैं। तो तीन गुणे अट्ठारह हो गया चौवन, और ऋण दो गुणे तेईस, ये हो गया छियालीस। अब चौवन में से हम छियालीस घटा दिए तो आठ आ गया हमारा उत्तर आंसर। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और समझ में आई होगी। अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों इस वीडियो पर ऐसी ही और सारी वीडियोस आती रहेंगी और आती रहती हैं, तो चैनल के साथ बने रहें, ऐसी वीडियोस को देखते रहें, मैथ्स सीखते रहें और चैनल पर बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you and best of luck.